Hello students, welcome to Global Online, this is Ankitab Suth, so paper 1 में Teaching Aptitude का एक बहुत लिए साधा important topic हम लेकर आए हैं, जिसका नाम है स्वयम Portal, exam में स्वयम Portal में से जरूर hazardous questions पूछे जाते हैं, तो students, स्वयम की definition से लेकर के, जो भी important concepts हैं, जो भी updated data हैं, उन सभी को आज के session में हम cover करने वाले हैं lecture number 6 याद होगा, तो आपको पता होगा कि यह वहाँ पे हमने discuss किया था methods of teaching, उसमें हमने देखा था teacher center, learner center method, offline and online methods, so online method का ही एक type है स्वयम, तीन types होते हैं, मैंने बताया था स्वयम, स्वयम प्रभा and move, तो आज की इस वीडियो में हम यह most important जो topic है, स्वयम इसको detail में अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज का topic है स्वयम, जो की एक online learning portal है, तो सबसे पहले स्वयम एक free online education है, यहाँ पे कोई भी student बिल्कुल free में classes attend कर सकते हैं, बिल्कुल free में पढ़ाई कर सकते हैं, and स्वयम का जो tag line है वो है शिक्षित भारत, उन्नत भारत, यानि कि अग इंडिया development की और भी बढ़ सकता है, इस तरह से हम इसको बोल सकते हैं, तो शिक्षित भारत, उन्नत भारत ये चीज़ आपको याद रखनी है, next portal होगा हमारा स्वयम प्रभा and next है MOOC, जो की एक vertical ही है स्वयम का, तो आप लोग स्वयम को अच्छे से जरूर समझेगा, अगर स्वयम समझ आ गया, तो उसी पे हम फिर MOOC पे जाएंगे next video में, एक question तो यहाँ से बन सकता है कि स्वयम की tagline क्या है, शिक्षित भारत, उन्नत भारत, पेपर वन के best preparation के लिए complete course में लेकर आई हूँ जो की examination के difficulty level, latest questions के pattern and previous year examination के analysis के हिसाब से बनाया गया है, इस course में students daily live lectures के साथ आपका 100% syllabus exam से पहले cover करवाने की surety दी जाती है, बहुती easy language में real life examples के साथ पहले आपके concepts clear करवाय जाएंगे, उसके बाद आपको practice के लिए previous year questions औ expected mcqs दिये जाएंगे ताकि आपको ये भी clear idea हो जाएं कि जो आपने पड़ा है उसमें से कैसे questions exam में आते हैं, full syllabus mock test है जिसमें से की guaranteed hazardous questions exam में देखने को मिलेंगे ही, इसके लिए एक new batch हम start कर रहे हैं जो कि Monday से start हो जाएगा, आप सभी students बिना देरी किये, given numbers पर contact करके इसको free videos देखनी है, तो global online आपको ज़रू download कीजे, store section पर search bar में course का नाम लिखने के बाद, आप content पर click करोगे, आपके सामने free demo videos है, complete paper 1 का मेरा course आपको मिल जाएगा, जिसके अलावा extra आपको कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं रहेगी, तो students ये best course है आपके लिए, जो कि करेगा paper 1 में easily, 100 में से 80 प्लस score करने में, आपको बिल्कुल परिशान नहीं होना है, बस given numbers पर whatsapp के through contact कर लीजिए, दूसरा question यहाँ पर यह बनता है कि स्वयम की full form क्या है, तो स्वयम stands for study webss of active learning for young aspiring minds, ये आपको as it is याद रखनी है, बिल्कुल confused मत होना क्योंकि options ऐसे होते ह बहाँ पर confused हो जाते है, study webss of active learning for young aspiring minds, यानि कि एक study का web है, web को हम बोल सकते हैं, जाल, यानि कि जिसे हम बोलते हैं, internet, वही चीज़ है, तो ये एक ऐसा internet से related web बनाया गया है, जिसके through young students जो है, young aspiring minds जो है, वो actively learning कर सकते हैं, तो इसको याद रखना है, दूसरी चीज यहाँ यह है कि स्वयम को बनाने के पीछे main कारण क्या है, जिस पर यह depend करता है, तो स्वयम पोर्टल के three cardinal principles होते हैं, यानि कि तीन मुख्य सिधान्तों पर स्वयम हमीशा काम करता है, पहला सिधान्त है access यानि कि पहुंच, स्वयम एक ऐसा platform है कि आप चाहे किसी भी छोटे से गा आप तक है, बस आपके पास internet connection होना चाहिए, आप लोग वहाँ पे कहीं पे बैठके स्वयम पोर्टल पे पढ़ाई कर सकते हो, next है equity, equity का मतलब होता है कि सभी को equal level पे यहाँ पे रखा जाता है, किसी का financial background क्या है, किसी का educational status क्या है, यह यहाँ पे अलग नहीं है, हर एक quality यानि कि गुणवत्ता, सो स्वयम में जो भी हमें चीजे मिलती है, जो भी हम सेखते हैं, वो best quality होता है, हमेशा, ठीक है, सो यह चीज आपको याद रखनी है, यह three cardinal principles examination point of view से बहुत जादा important है, next अगर हम बात करें, तो यह है कि स्वयम एक indigenous है, indigenous एक portal है, एक platform है, अब indigenous का मतलब होता है, made in India, कोई भी चीज अगर अपनी ही country में बनी हो, पूरी तरह से, तो उसको indigenous बोला चाता है, right, and MOOC मैंने बताया कि इसी का एक part है, इसी का एक हिस्सा है, and इसका यह benefit है कि कोई भी, anyone, anytime, कहीं से भी, and anywhere, कभी भी, कभी भी, कहीं भी, कोई भी, इसको access कर सकता है इसका फायदा उफा सकता है, next point यहाँ पर यह बोला गया है कि कि किसने इसको develop किया, यह भी एक बहुत important statement है, 2021 में जो exam हुआ था, उसमें यह पूछा गया था, तो स्वयम पोटल is developed by Ministry of Human Resource Development, that is, MHRD, and the All India Council for Technical Education, that is, AICTE, with the help of Microsoft. So, MHRD, AICTE, दोनों ने मिल के इसको बनाया था, इनकी help किसने गी थी, Microsoft में भी गी थी. अब यहाँ पर एक homework question में आपको यह देती हूँ, कि MHRD जो हम बात कर रहे हैं, अभी इसका new name रखा गया है. इसका नाम चेंज कर दिया गया है, तो वो इसका क्या नाम है, आप मुझे comment करके जरूर बताईएगा. एक्जाम में पूछा जा सकता है, higher education unit के अंदर, ठीक है. So, new name क्या है, यह आपने मुझे बताना है. अब यह जो question है students, यह मैं आपको बता दूँ कि 2019 में exam में पूछा गया था, कि Soym Portal is for, किसके लिए है Soym Portal, promoting high quality education, providing access to high quality education, telecasting high quality educational content free of charge, या फिर both B and C. अगर आपने यह slide में मेरी बाते अच्छे से सुनी होंगी, तो आपको इसका answer जरूर आता होगा. इसका answer है option number 4, that is B and C. Improving access, यानि कि सबको हमने अच्छा access देना है, high quality education का access आपको देना है. दूसरा यह है कि इसकी help से telecast किया जा सकता है, high quality educational content हो भी, बिल्कुल free of cost, आपको किसे भी तरह की fees पे नहीं करनी होती है. अब आते हैं next point पे, यह भी बहुत साथा important है, इसमें पूछा गया है, it's ultimately capable of hosting 2000 courses and 80,000 hours of learning. तो यहाँ पे देखो, लगबग 2000 courses स्वयम जो है launch कर चुका है, जिसमें की school के बच्चे, undergraduate, postgraduate, engineering, law and जो भी professional courses होते हैं, सारे के सारे इसमें included हैं. तो आप लोग भी अगर course करना चाहते हैं, उस OEM के अंडर, तो आप उसके official website जरूर देखेगा, बहुत अच्छा platform गॉर्मेंट दे रही है, जो कि free में हमें service देता है. All the courses on the platform are interactive, prepared by best teachers in the country and are available free of course to the students in the country. तो यह interactive है, interactive का मतलब होता है, teacher और students आपस में बातचीत कर सकते हैं, comment session के तुरू, या फिर अपने queries हमें दे सकते हैं, हमें answer उसके मिल जाते हैं, ठीक है? And इसमें जो best teachers होते हैं, जैसे NITs, IITs के जो teachers होते हैं, वो यहाँ पर पूरा content प्रवाइड कर वाते हैं. And साथ ही more than 1000 specially chosen faculty and teachers from across the country have participated in preparing these courses. So special teachers यहाँ पर रखे गए थे, जिन्होंने यह पूरे के पूरे courses prepare किये हैं. अब बात आती है कि स्वयम आखिरकार हमें क्या-क्या चीज़ें provide कराता है, ठीक है? So स्वयम हमें provide कराता है courses 9th class से लेकर के post-graduation तक, यानि कि हमारी master degree तक 9th class से लेकर के master degree तक कोई भी course हम करना चाहते हैं, तो यहाँ पे हमें स्वयम पे वो मिल सकता है. The courses hosted on स्वयम is in 4 quadrants, तो 4 quadrants में इन courses को रखा गया है, यह quadrants का नाम बहुत important है, इनकी explanation में आपको आगे बताऊंगी, यह भी बहुत important है. तो पहला quadrant है video lecture, यानि कि स्वयम जो है हम लोगों को video lecture के माध्यम से भी हम स्वयम में पढ़ सकते हैं, यह आप देख सकते हो. ठीक है, दूसरा है, specially prepared reading material that can be downloaded or printed, यहाँ पर वही चीज़ लिखी हुई है. Next is self-assessment tests through tests and quizzes, यानि कि हम assessment भी कर सकते हैं, हम different तरह के test भी दे सकते हैं, quiz भी होते हैं, जिससे कि हम अपने आपको access, sorry, assist कर सकते हैं, अपना correction दे सकते हैं. It is an online discussion forum for clearing the doubts, यहाँ पर एक online forum भी है, अगर मुझे कोई query है, तो मैं वहाँ पर अपना doubt दे दूँगी, उसका solution मुझे फे teachers वहाँ पर दे देते हैं. तो यह चार quadrants हमें Swayam में मिलते हैं. इसके साथ ही कौन-कौन सी category, कौन-कौन से courses यहाँ पर include हैं, engineering, science, humanities, management, languages, mathematics, arts, recreation, commerce, general library, education. ठीक है, so courses delivered through Swayam are available free of course to the learners. अब यहाँ पर यह जो question है, यह भी एक previous year question है, इसको आप लोग इच्छे से देखेगा. Which among the following is a massive open online course? That is MOOC, मैंने आपको भी बताया. Which among the following is a MOOC created by Ministry of Human Resource Development, Government of India? Pratham, Swayam, Future Learn, या फिर Swayam Pravha. तो देखो, पहली slide में जहाँ पर लोगों थे, इन तीनों के वहीं पर मैंने आपको यह चीज़ बता दी थी. इसी तरह से question पूछे जाते हैं, तब ही मैं आपको बोलती हूँ कि हमारी वीडियो में जो भी content होता है, यह हम सोच समझ के लाते हैं, इसलिए हर एक चीज़ को नोट ज़रूर कीज़ेगा. So right answer आपको सभी को पता होगा, that is option number two. ठीक है, four quadrants मैंने आपको बताए थे, जिसमें की पहले हमने वीडियो लेक्चर की बाती थी. So, उस quadrant को हम e-tutorial बोलते हैं, ठीक है, examination में, वो points में याद रखने है, video lectures और जो मैंने बताए, major focus उस पर रहेगा, quadrant one है, e-tutorial, जिसमें की audio, video आता है, animation, video demonstration, यह सब आती हैं चीज़े. दूसरा है e-content, जिसमें की e-books मिलती है, pdf मिलता है, text मिलती है, simple हो सकते हैं की हमें notes मिल रहे हैं, इसमें हमें video lectures मिल रहे हैं, notes किस format में होते हैं, pdf format में होते हैं. third quadrant है web resources, so related links, ठीक है, जैसे की कोई topic अगर मैं आ लीजिए, कि अपने post graduation का, अपने M.C.A. का मैं कोई topic अगर पढ़ रही हूँ, तो उससे related pdf मुझे मिल गई स्वयम पे, ठीक है, लेकि उसी से related links भी वहां पे मिलेंगे, Wikipedia के links भी वहां पे मिलेंगे, ताकि जाता information हम देख ना चाहें, तो हम हम पे देख सकते हैं, ठीक है, इसमें books हैं, जिसमें e-books भी है, research papers है, journals है, तो आप लोग इसको जरूर try कीजेगा, 9 से post graduation के बीच में, अगर आप लोग हो किसी particular topic के बारे में, by chance आपको कहीं से जमझ नहीं आ रहा, तो आप सोयम पी जाके उसको जरूर द मज़ आई है, एक्चल में कितने पानी में आप अभी तक हो, तो ज़रूर इन चीज़ों को नोट कीजिए, इसे के साथ national coordinators होते हैं स्वयम के, ये भी important है, अब क्या है, देखो, जैसे कि हमने आपको बताया, कि स्वयम में हमारे पास engineering subject है, language subject है, science है, mathematics है, ठीक है, computer है, इस management हो गया, या science हो गया, वो इसको handle करते हैं, ठीक है, so school education है, उनको NCRT handle करता है, तो ये है सारे coordinators, so nine coordinators है, जिनकी help से स्वयम काम करता है, तो पहला है AICTE, यानि कि All India Council for Technical Education, so जितने भी technical courses है, उन सब का course बनाना, उन सब को पढ़ाना, उन सब का पूरा handle करना AICTE के अंडर है Engineering से related, जितने भी courses यहाँ पर available है, उनको handle करता है, NEPTAL यानि कि National Program on Technology Enhanced Learning, post graduation subject है, अगर आपका कोई भी, तो उसको handle करता है UGC, undergraduate CEC, that is Consortium for Educational Communication, school level पे NCRT, exam में ये पूछा जा सकता है, कि स्वयम के अंदर, अगर school education की हम बात करें, तो उसके लिए कौन सा National Coordinator responsible होता है, तो आप कौन सा आना चाहिए, NCRT, ठीक है, so easy है इनको याद रखना, आप देख सकते हो, NIOS, school education के लिए है ये भी, IGNU है, ये भी school students के लिए है, generally ये जो distance education होती है, उस पर focus करता है, IIMB, जितने भी management studies है, management students है, उनके लिए ये responsible है, next है N NITTTR, ये है National Institute of Technical Teacher Training and Research, जो भी teacher training से related courses होते है, so ये अगर teacher training से related courses, जैसे कि अगर आप B.A.D. कर रहे हो, या फिर कोई और teacher training program में आपने admission दिया है, तो उसको responsible, उसको manage करने के लिए responsible है, NIPTTR, ठीक है, so ये nine coordinators है, four quadrants है, and three, उसके cardinal principles है, ये आपने note करना है, So I hope students, आज की वीडियो आपको पसंद आई है, अगर कोई doubt है, कोई query है, तो comment कीजिएगा मुझे, and अगर ये वीडियो पसंद आई है, and इसी तरह से आप चाहते हो, कि मैं आपके लिए Hindi English में सारा content लेकर आऊं, complete paper one आपके लिए लेकर आऊं, तो मुझे like जरूर कीजिएग and comment करके मुझे जरूर बताईएगा, so thank you